मस्जिद वहीं की वहीं है, कोई मस्जिद नहीं जली है।
हमको कुछ त्रिपुरा के बारे में बात मालूम पड़ी।
ये देखिए, त्रिपुरा पुलिस ने ट्वीट करके बताना पड़ा, फेक न्यूज फैलाई जा रही थी, दंगा हुआ नहीं, कराने की कोशिश हो रही थी, मस्जिद नहीं जली, उसको डिजिटली जलाने की कोशिश हो रही थी, इस वजह से त्रिपुरा पुलिस को ट्वीट करना पड़ा। ये तस्वीरें दिखाना बहुत जरूरी है, कोई मस्जिद नहीं जली, बल्कि मंदिर में तोड़फोड़ हुई है। काली मंदिर में, उनाकोटी के लक्ष्मीपुर और कैलाश शहर में मां की मूर्ति तोड़ दी गई, मंदिर क्षतिग्रस्त हुआ। बहरहाल मैं उसकी बात आगे करूंगा, संबित आप जवाब दे दीजिए, उसके बाद मैं तस्लीम अहमद रहमानी आपके पास आऊंगा। Sambit Patra, राहुल गांधी भी कह रहे हैं कि आप सच को शांत करने की कोशिश कर रहे हैं यूएपीए से, और वारिस पठान भी यही कह रहे हैं।
नहीं, मैं पहले वारिस पठान की जवाब देता हूं। राहुल गांधी अभी इटली में है, थोड़ी देर बाद मैं राहुल गांधी की भी जवाब दूंगा। देखिए, पहले मुझे तो आश्चर्य होता है, वारिस पठान तो वकील हैं, मैंने तो यहां पर हाईकोर्ट का जजमेंट सुनाया, उसके बाद भी ये कह रहे थे मेरे मेरे स्वतंत्रता के हनन हो रहा है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, और मैं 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 यहां पे फ्रीडम ऑफ स्पीच। आप बताइए, यहां मस्जिद जली नहीं है, ये बोलेंगे मस्जिद जल गई तो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है। कमाल का फ्रीडम ऑफ स्पीच है ये। फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, ये लाइंग है, झूठ बोल करके दंगा फैलाना। देखिए, इसी में हाईकोर्ट ने इसका जवाब दिया है। हाईकोर्ट ने कहा झूठ क्यों बोल रहे हैं, 26 तारीख को ये वारदातें हुई हैं और 27 तारीख को दो इंपॉर्टेंट घटना हुई। 27 अक्टूबर 21 को त्रिपुरा पुलिस ने फेसबुक और ट्विटर में अपना वक्तव्य छोड़ा और स्पष्ट रूप से कहा कि ये सारे के सारे फेक तस्वीरें हैं, इनके आधार पर कोई बयान न जारी करे। और फिर हाईकोर्ट कहती है त्रिपुरा पुलिस ने एएनआई, एएनआई का नाम भी लिया है, एएनआई में पुलिस ने बाइट दिया है 27/10/2021 में और पूरा क्लैरिफिकेशन दिया है, पोजीशन दिया है। क्यों? ओवैसी साहब तो एक बैरिस्टर हैं, ओवैसी साहब तो पढ़े लिखे हैं, आपको ये एएनआई का बाइट पुलिस का नहीं दिखाई दिया।
नहीं, आप सुप्रीम कोर्ट का क्यों नहीं बता रहे हो?
पुलिस ने जो ट्वीट किया है और जो फेसबुक पे छोड़ा है वो दिखाई नहीं।
सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन क्यों नहीं बताते हो freedom of speech and
वारिस वारिस
साहब, मैं तो मे, मे, मेरे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का गला मत घोटो साहब, मैं तो आपके बीच में नहीं बोल रहा था।
expression के ऊपर सर? सुप्रीम कोर्ट का भी ऑब्जर्वेशन है, बताइए जस्टिस चंद्रचूड़ ने जो कहा था। जी।
मुझे आश्चर्य होता है अमन भाई, ये सारे लोग फ्रीडम फ्रीडम करने वाले दूसरों के बीच में ऐसे कूद पड़ते हैं, दूसरों को दो सेंटेंस बोलने नहीं देते। मैं बोल लूं फिर आप चिल्लाइएगा, मैं तो आपके बीच में कुछ नहीं बोलता हूं। आप देखिए, जस्टिस चंद्रचूड़ ने अगर फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में बात की तो हम तो खड़े हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के साथ। जो मस्जिद जली नहीं है उसको जला बता दे, बता देना, उसे टूटा बता देना, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, ये धूर्तता है, ये षड्यंत्र है, ये कॉन्स्पिरेसी है दंगे करने का, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है।
नहीं, लेकिन इसमें एक पक्ष ये भी है जो संबित कह रहे हैं, वारिस वारिस पठान, आपको ये समझने की जरूरत है वारिस भाई, इसमें दो पक्ष हैं।
हाँ।
कह रहे हैं आप, हो सकता है त्रिपुरा पुलिस ये शो देख रही हो।
नहीं नहीं, वो क्या बोल रहे हैं अब मेरे देखिए अमन भाई, मैं जूम पे हूँ, आवाज बराबर नहीं आ रहा, आप मुझे यहाँ बोलने दो या आप पूरी तरह बोल लो।
ठीक है, मैं सवाल पूछ रहा हूं फिर आप बोलिए।
ऐसा बीच बीच में बोलेंगे एक तो ऐसा ही वॉइस कट रहा है।
ठीक है, हाँ अब आवाज आएगी।
इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मुझे आराम से बात करने दो।
त्रिपुरा पुलिस ये शो देख रही है क्योंकि मुझे पता है त्रिपुरा पुलिस ये शो देख रही होगी, मैंने ट्वीट करा था।
जी।
आप आप बोल सकते हैं ऑन एयर कि मस्जिद जली है?
देखिए, त्रिपुरा पुलिस अगर बोल रही है, त्रिपुरा पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करना तो डायरेक्ट आप यूएपी का कानून लगा दिए 102 लोगों के ऊपर।
तो बिना इन्वेस्टिगेशन के आपने क्यों ट्वीट कर दिया फिर?
अभी तस्लीम अभी दिल्ली के अंदर जो हुआ था प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें भी बताया गया था, चार वकील बैठे थे, वो आए थे वहाँ पर, सबने बताया तो क्या आधे देश के ऊपर लोग लगा
गलत। वारिस भाई,
वकील क्या जज है?
देंगे यूएपीए?
बिना जाँच के ओवैसी सामने बोल दिया मस्जिद जली, ये तो गलत है ना फिर।
अफसोस इस बात का है कि यूएपीए कानून का इतना बड़ा गैर
जिहादी हो सकते हैं, कौन मना कर रहा है?
आपको दुख है कि नहीं
उपयोग हो रहा है,
वकील का जज
जली, दंगा नहीं हुआ?
जबकि सुप्रीम कोर्ट खुद बोल रहा है sedition must be used in a rarest of rare cases, क्योंकि उसके अंदर नॉन बेलेबल कायदा है।
वकील का जज है क्या? वकील का जिहादी नहीं हो सकते क्या? बताओ ना, वकील का
एक
एक मिनट, ऑडियो
जिहादी नहीं हो सकते
बार आदमी अंदर
बंद रखिए, सिर्फ़ वारिस का
क्या?
चला जाता है
है।
आखिरकार वकील थे किसके?
जेल में, इतना जल्दी बाहर आता नहीं।
जमात उलेमा हिंद के लोग है कौन?
किस तो इन पे लगाओ ना।
आखिरकार वो आतंकवादियों के सरगना ऑर्गेनाइजेशन है।
नहीं नहीं, एक ऐसे नहीं ऐसे नहीं, बीच में कोई नहीं बोलेगा, मुझे संबित के पास जाना, ऑडियो बंद रखिए, एक एक करके सबका ऑडियो रहेगा। विनोद भाई बीच में प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ उनसे, सब, उस, उनसे उनके पास कोई सबूत है, हो सकता है आपके पास ना हो, क्योंकि वो ज़िम्मेदारी से कह रहे हैं त्रिपुरा पुलिस से शो देख रही है और वारिस पठान कह रहे हैं कि मस्जिद जली है। ठीक है ना वारिस भाई, आप कह रहे हैं ना मस्जिद जली है?
आप देख लीजिए, आपके पास फ़ोटो है, आपके पास मोबाइल है, आपके पास सोर्सेस है, आप इंक्वायरी कर लीजिए मस्जिद जली है या नहीं, वहाँ पर देख लीजिए ना आप।
भाई असद ओवैसी ने कहा है। चलिए छोड़िए, फिर वही बात है ना, आप लोग बिना जाँच के आपने बोल दिया मस्जिद जली, आप झूठ पकड़ा गया, कहीं नहीं जली, दंगा नहीं हुआ, आग लगी नहीं, यही आपके दिल में आग लग रही है कि आग क्यों नहीं लगी, या आपका दिल जल रहा है कि जला क्यों नहीं त्रिपुरा?
आप अरे आप बिना जाँच के तो दिल्ली में लोगों को अरेस्ट करके जेल में डलवा दिया, फिर हाईकोर्ट ने छोड़ा था सबको। नहीं आपने आपने बिना जाँच किए ही दिल्ली में गरीब बेकसूर मुसलमानों को अरेस्ट किया, उनको जेलों में डाला, कोई उनके खिलाफ
चलिए अब संबित आप बोलिए।
अब ये ये जूम तो शांत है हो पहले।
एफआईआर सबूत नहीं मिला, छोड़ना पड़ा ना। तो आप ये दो ये आप ये ना डुप्लीकेसी अमन पात्रा करना छोड़ दो।
ठीक, एक मिनट संबित, मैं करा रहा हूं शांत। ठीक है, ठीक है
भाई आप
ये इनके समय तो जूम होता है, हमारे
वारिस भाई,
मीडिया फैला रही है,
समय में जूम ठीक हो जाता है बिल्कुल।
वारिस भाई एक मिनट, वारिस भाई ठीक हो गया, हो गया वारिस भाई।
मीडिया फैला रही है ये पूरा के पूरा खेल, आप पे भी इल्ज़ाम लगना चाहिए।
हाँ। अरे ये इनका अरे इनका जूम तो बंद करो। ये अभी बोल रहे थे कि जूम में बड़ा मुश्किल होता है। ये क्यों, ये जूम दंगाई को बंद करो पहले।
अरे जूम, अरे डिजिटल दंगा ही आप लोग है, जूम दंगा ही आप लोग है, हर तरह के दंगा में तो मास्टर है Sambit Patra साहब, मास्टर ही आपने पाई है।
हाँ पहले आप जूम दंगा मत करो, आप सुनो मेरी बात। आप सुनो ना, आप ठीक है। जरा अमन भाई पहले इनका जूम बंद करो, फिर मैं बोलता हूँ।
कभी बेचारा चूड़ी बेचने
ये सबके बीच में चिल्लाते
चलिए वारिस पठान,
वाले को पकड़
हैं।
वारिस पठान, वारिस पठान, वारिस पठान, आपके पास एक सबूत नहीं है मस्जिद जली, आप नहीं बचा पा रहे हैं।
के मार देते हैं जेसीआर बोल, कभी कोई गाय के नाम पे किसको मार देते हैं, जे मॉब लिंचिंग हो जाती है इस तरह।
खैर खोलिए संबित आप बोलिए, संबित आप बोलिए, संबित आप बोलिए।
और ये वायरस भड़काया किसने? जुलूस निकाला था किसने?
ठीक ठीक संबित,
विश्व हिंदू परिषद ने निकाला था। कितने उससे इसने बोल रहे कि मेरे को बड़ा फकर है कि साढ़े तीन हज़ार आदमी हमारे निकल गए थे, वायलेंस कर दिया।
ये आवाज़ तो मैं मैं तो चिल्ला नहीं सकता हूँ बिल्कुल भी। ये शांत हो तब मैं बोलूँगा, वरना कोई लाभ नहीं है।
संबित
हाँ।
सच दबा रहे हैं आप लोग। संबित
देखिए <laughs> देखिए अमन भाई, ये आजकल ना ये डिबेट की भी आवश्यकता नहीं है। देश के कोने कोने में बच्चा बच्चा जान चुका है कि क्या होता है, कौन क्या कर रहा है, कौन दंगाई है, कौन दंगाई नहीं। और ये डिजिटल दंगाई क्या है? ये डिजिटल दंगाई भी है, ये फ़िज़िकल दंगाई भी है। देखिए, अभी यहाँ बताया जाता है डिजिटल दंगाई को पकड़ लेना चाहिए, प्रोफेट साहब के फ़ोटो को ऐसे कर दिया, कुरान को लेकर हनुमान जी के पैरों के पास रखा, किसने रखा ये भी हमको पता चल गया है अब दंगा भड़काने के लिए। मगर यही वो लोग हैं जो कमलेश तिवारी के सर को काटते हैं, यही वो लोग हैं जब कमलेश तिवारी को मारा जाता है तो मुस्कुराते हैं, यही वो लोग हैं जो कमलेश तिवारी के मारने वालों को पैसा भी देते हैं, फतवा भी जारी करते हैं और कमलेश तिवारी के मारे ये क्या अमन भाई आप इनकी आपने अभी बंस, विनोद बंसल जी की आवाज़ को तो बहुत आराम से बंद कर दिया।
अखलाक को भी मार दिया गया था मॉब लिंचिंग करके, कमलेश को भी मार दिया गया मॉब लिंचिंग करके। उनके बारे में भी बोलिए जो दिल्ली के अंदर खड़े रह के जंतर मंतर में खड़े रह के खुलेआम बोलते हैं कि मुसलमानों का नरसंहार करना चाहिए।
आप आप दंगाइयों की आवाज़ को क्यों नहीं बंद करते हैं? मुझे तो समझ में नहीं आता है। विश्व हिंदू परिषद की तो आवाज़ को दो दो सेकंड में आप लोग बंद कर देते हैं, मगर ये दंगाइयों की आवाज़ को क्यों नहीं बंद करते हैं?
उनके बारे में भी तो कुछ बोलिए Sambit Patra है? उनके बारे में भी बोलिए ना जो दिल्ली के जंतर मंतर में खड़े रह के खुलेआम मुसलमानों को जान से मार डालने की धमकी देते हैं।
मुझे समझ नहीं आता है। नहीं आप पहले नहीं मैं मैं आप नहीं नहीं प्लीज़ इनकी आवाज़ को बंद करिए।
आप पंचायत करके बोला जाता है कि मार डालो, उनके बारे में तो दो शब्द आप बोलिए कंडेम तो करिए।
विश्व हिंदू परिषद के प्रवक्ता की आवाज़ को न्यूज़ 18 ने दो सेकंड में बंद कर दिया, उसको बोलने नहीं दिया, मगर इनको ये नॉन स्टॉप सबके बीच में बोलेंगे क्यों? क्यों भैया? क्यों? देखो, आपको भी डर लगता है इनकी आवाज़ को बंद करने में, क्योंकि आपको लगता है या हमको भी लगता है कि ये हमारे नाम पे फतवा ना दे दे।
अच्छा।
नहीं नहीं, ये फतवा दे देंगे। जैसे ही आप इनकी आवाज़ बंद करेंगे या मैं भी कुछ बोल दूँगा, ये हमारे नाम पे फतवा दे देंगे, गर्दन कट जाएगा। बेचारे विनोद भाई थोड़ी फतवा जारी कर सकते हैं, वो क्या कर लेंगे?
Condemn I condemn such statement
वो ज़्यादा से ज़्यादा debate पे थोड़ा सा बोलेंगे और क्या करेंगे?
चलिए मुझे शहजाद के पास जाना है। अब ऑडियो बंद है एक एक करके बोलेंगे।
वो तो गर्दन काट नहीं सकते हैं या फतवा दे नहीं सकते हैं।
संबित आप बोलिए। ठीक है, आप सबका ऑडियो बंद है, संबित आप complete करिए एक एक करके।
I condemn
ठीक है
ठीक, मुझे शहजाद के पास जाना है।
ठीक है। देखिए देखिए, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, मुझे दुख भी हुआ, तकलीफ़ भी हुई। यहाँ पर जो रहमानी जी बैठ करके हिंदुओं की तरफ़ इंगित करके कह रहे थे, ये हिंदू लोग हमारे प्रोफेट के विषय में ऐसा कहते हैं और वो डिजिटल दंगाई हैं। ये शार्ली हेब्डो में जब गोली मारी गई, वो हिंदुस्तान में नहीं मारी गई थी। शार्ली हेब्डो में जो हुआ वो फ्रांस में हुआ और उसके लिए ये लोग जो यहाँ बैठे हुए हैं, इन लोगों ने यहाँ पर कत्लेआम वाला माहौल बनाया था। इन लोगों ने उस आतंकवादी हमले को जो फ्रांस में हुआ उसे सपोर्ट किया। और मैं मेरे मुँह में वो चीजें आ नहीं सकती है, मेरे जुबान पे वो शब्द नहीं आ सकते हैं जो ओवैसी साहब ने भगवान श्री राम की माताजी के लिए इस्तेमाल किया है, भगवान श्री राम के लिए इस्तेमाल किया है, या इन लोगों ने जो, और ये गर्व के साथ हमारे भगवानों के खिलाफ ट्वीट करते हैं और हम सहते हैं, क्योंकि इतने वर्ष वर्षों तक सहते सहते हम इसी प्रकार हो गए हैं कि हमें सहना ही पड़ेगा और कोई गति नहीं है। हर जगह आप फेसबुक ट्विटर खोल लीजिए, हर जगह हमारे देवी देवताओं के खिलाफ न जाने क्या क्या इन लोगों ने ट्वीट कर रखा है। कितनी बार इस पर डिबेट होता है, कोई डिबेट होता ही नहीं है, क्योंकि we have got used to it. Number एक। नंबर दो, अभी इन्होंने कहा कि जय श्री राम बोल के आतंकी हमले करते हैं। कब आप बताइए पूरे विश्व में जय श्री राम बोल के किसने आतंकी हमला किया है? मैं सौ ऐसा देखिए, इसमें अल्लाह और राम को दूर रखिए, अल्लाह अकबर बोल के सौ बार बम फोड़ा गया हो, मगर आप, आप एक बार बताइए, नहीं आप, आप एक बार नहीं, आप एक बार फिर चिल्लाइए मत, आप चिल, आप चिल्लाइए मत।
को मारा, वीनू को मारा। मॉब लिंचिंग क्या है? मॉब लिंचिंग क्या है? नहीं अभी आपने बोल दिया। मेरा टर्न मेरा टर्न है अभी Sambit Patra, मेरा टर्न है।
जय श्री राम बोल के ना तो मॉब लिंचिंग हुआ है, ना तो को, कोई कत्लेआम जय श्री राम के नाम पे नहीं हुआ है।
कत्ले-आम का
मगर मैं सौ घटना पूरे विश्व में दिखा सकता हूँ जहाँ अल्लाह अकबर बोल के बम फोड़ा गया है।
कत्ले-आम का फतवा फतवा किसने दिया था? जंतर मंतर से खड़े होके कि मुसलमानों को मारा जाए।
तो इसका अर्थ है क्या हम मुसलमान समाज की तरफ उंगली उठा दें? देखिए हम आ,
आप कंडेम
Patra आप बोलिए, उसके बाद शहजाद मैं आपके पास आ रहा हूँ। संबित, मस्जिद जली, मस्जिद जली, इसको बहुत ज़्यादा बेचा गया, मंदिर में तोड़ा गया, इसकी किसी ने बात नहीं करी।
आ,
इकट्ठा कर रहा था यार।
Sambit Patra आप, उसके बाद रहमानी, उसके बाद शहजाद पूनावाला। संबित संबित।
आ, हाँ अगर धन्य धन्यवाद, मैं बताता हूँ बताता हूँ।
क्या तरीका है यार? अब आप बाकी के तो माइक बंद कर देंगे और आप विनोद बंसल को बुलवाएँगे।
देखिए यहाँ पूरे डिबेट, देखिए मैं अरे मैं तो चिल्ला नहीं रहा था ये
दंगाइयों को बुलवाएँगे
संबित।
अब अब दोनों को थोड़ा सा साइड में डिबेट करवाइए मैं बोल लूँ।
आप। आप आप बुलाइए ना।
अमन भाई जरा मैं बोल लूँ आराम से अगर ये दोनों साइड में बात कर लें तो मैं बोल लूँ। अब अब सुन लीजिए जरा प्लीज़। देखिए अमन भाई इस पूरे डिबेट में एक मुख्य शब्द रहा था सबूत। मैं बताता हूँ सबूत क्या होता है। आपको याद है ना 2013 में आज़ाद मैदान में रोहिंग्यान्स को लेकर 10 लाख मुसलमान इकट्ठा हुआ था। सबूत होता है वो फ़ोटो जिसमें अमर जवान ज्योति को लात मार के तोड़ दिया गया था। आज भी वो सबूत मौजूद है। आप और मैं चाहें तो अभी गूगल से वो फ़ोटो निकाल करके दिखा सकते हैं कि देश को। अब बताइए, म्यांमार में अगर बौद्धों के बीच में और रोहिंग्या मुसलमानों के बीच में लड़ाई होती है तो अमर जवान ज्योति को लात मार के हिंदुस्तान में तोड़ा गया।
रहमानी जी आ रहा हूँ आपके पास।
ये फ़ोटो कैप्चर हुआ, ये होता है सबूत। फ़ोटो कैप्चर हुआ, सात पुलिसकर्मी मारे गए, उनकी लाशें हमने देखी, वो होता है सबूत। ये यहाँ पर डिजिटल तरीके से यहाँ बैठकर मॉर्फ पिक्चर करके चिल्लाने से और पूछने से नहीं नहीं मैं नहीं जानता, फलाने ने ढिकड़े ने बताया था कि जला है, ये सबूत नहीं होता है, ये होती है जालसाजी और धूर्तबाजी। दूसरी बात, इन्होंने कहा साढ़े तीन हज़ार दंगाई थे और मस्जिदों से कोई पत्थरबाजी नहीं हुई। माफ करिएगा, मैं मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारा सबका बड़ा सम्मान करता हूँ, मगर मुझे तकलीफ है, मुझे तकलीफ है कुछ दंगाइयों के कारण कश्मीर में भी अगर प्रोटेस्ट कैलेंडर कहीं से बरामद होता था तो वो मस्जिद से बरामद होता था, लोगों को मारने की कॉल कहीं से दी जाती थी तो वो मस्जिद से दी जाती है, पत्थरबाजी की कॉल कहीं से दी जाती है तो मस्जिद से दी जाती है। मुझे आश्चर्य लगता है और कई रात में बैठ के सोचता हूँ कि जिस मस्जिद से अल्लाह को प्राप्त करने की कोशिश होनी चाहिए, वो ये मस्जिदों के खिलाफ ये तो कॉल दिया जाता है भैया, इसमें भड़काऊ क्या है?
ये Sambit Patra का भड़काऊ बयान है मस्जिदों के खिलाफ। ये ये है भड़काऊ बयान Sambit Patra का मस्जिदों के खिलाफ।
ना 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 ना, जम्मू कश्मीर में कॉल दिया जाता है भैया, मस्जिदों के माइक्रोफोन में दिया जाता है।
नहीं नहीं, मुझे त्रिपुरा में बताइए कौन सी मस्जिद से बाला नहीं मुझे बताइए त्रिपुरा की पानी सागर मस्जिद से कौन सा भड़काऊ बयान जा रहा था?
अरे मस्जिद मस्जिदों के माइक्रोफोन से दिया गया है जम्मू कश्मीर में। और ये न्यूज आप टाइम्स ऑफ इंडिया और इंडियन एक्सप्रेस में पढ़ सकते हैं कि protest calendar was recovered from मस्जिद।
बताइए मुझे। नहीं नहीं, आप त्रिपुरा आइए आइए त्रिपुरा। कौन सी Tripura की मस्जिद से भड़काऊ भाषण दिया गया और कौन सा भड़काऊ लिटरेचर त्रिपुरा की मस्जिद से मिला?
प्रोटेस्ट कैलेंडर जो था वो मस्जिद से मिला।
बताइए।
मुझे अरे ये दंगा तो बंद कर दे, आप दंगा बंद कर, देखिए मैं इनसे उलझ नहीं सकता, ये तो हाथ काट देते हैं, प्रोफेसरों का भी हाथ काट देते हैं, मेरा भी हाथ पैर काट देंगे।
मुझे त्रिपुरा में तो बताइए। नहीं, अब दंगा नहीं नहीं, ये दंगा इसलिए बंद नहीं होगा कि ये दंगा, इस दंगा का मौका, इस दंगा का मौका आपने दिया है।
देखिए मैं आपसे उलझ नहीं सकता हूं। देखिए रहमानी जी, मैं आपसे उलझ नहीं सकता हूं, आपने तो केरल में हाथ काट दिया था, आप हमारा भी गर्दन काट देंगे, मैं जानता हूं, मैं आपसे उलझ नहीं सकता हूं।
आपने आपने विनोद बंसल जी को भी दिया गया है। आप नहीं उलझ, आपको उलझना भी नहीं चाहिए, आपको उलझना भी नहीं चाहिए।
मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैं दस सेकंड बोल लूं साहब, दस सेकंड मैं बोल दूं, मैं आपसे उलझूंगा नहीं।
आप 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 अगर झूठ बोलेंगे, आपके पास अगर आर्गुमेंट नहीं है, अगर आपके पास आर्गुमेंट नहीं है तो आपको उलझना भी नहीं चाहिए, आपको बिल्कुल नहीं उलझना चाहिए।
आप तो हाथ पैर काट देते, आप तो पीएफआई के मालिक हैं। नहीं नहीं तो मैं दंगा थोड़ी करता हूं, आपके पास तो बड़ा आर्ग्यूमेंट है।
आ, आप तो आदमी काट देते, आप तो गर्दनें काट देते, आप तो जय श्री राम बोल, आपका आपका कैडर जय श्री राम बोलता है, गर्दन काट देता है, लिंची कर देता है।
ये ये गर्दने, ये गर्दने कौन काटता है?
आप तो उस ऑर्गेनाइजेशन से, आप उस ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक रखते गर्दने काट देते गर्दने काट देते आपके लोग।
गर्दन कौन काटता है रहमानी जी? गर्दन जय श्री राम बोल के दुनिया में किसी ने गर्दन नहीं काटा है। जय श्री राम बोल के कभी आतंकवादी घटना नहीं हुआ है।
अरे सब दुनिया जानती है। आपके अपने मुँह मियाँ मिट्टू बनने से कुछ नहीं होता।
जय श्री राम बोल के कभी आतंकवादी, दुनिया जानती है। क्या स्लोगन लगा के आतंकवादी हमले होते हैं, ये दुनिया जानती है रहमानी जी।
दुनिया जानता है। कोर्ट ने कोर्ट के ऑब्जर्वेशन से दुनिया जानती है। दुनिया जानती है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, सारी दुनिया जानती है।
आप यहाँ भगवान राम को अपमानित और बदनाम करने का लाख प्रयास कर लो, भगवान राम के भक्त
आप लड़ किस लिए रहे हैं भाई? आप रहमानी जी आप भी
नहीं आ,
कभी भी
स्वागत कर रहे हैं
नहीं
आतंकवादी नहीं
यूएपीए का,
बिल्कुल नहीं आप कर
है, याद रखिए।
संबित ने भी बोला यूएपीए लगना चाहिए, आप लोग लड़ क्यों रहे हैं?
रहे हो। रामचंद्र जी को जितना आपने बदनाम किया दुनिया में किसी ने नहीं किया।
आप भी रहमानी जी आपने कहा कि इन डिजिटल दंगाइयों।